इंग्लैंड टीम के मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज जो रूट को अब सर जो रूट के नाम से बुलाने लगे, जिस अंदाज से उन्होंने टेस्ट में बल्लेबाजी कर कर दिखाई है। इससे पहले भी उन्होंने काफ़ी सारे रन बनाकर आए थे। जब से कोविड लगा है तब से इनका बल्ला रुकने का नाम नहीं ले रहा। आज भी जो पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने पारी खेली, 176 रन बनाकर अभी तक not out हैं। हो सकता है कि वो कल अगर खेलेंगे तो इसी तरह से उनका दोहरा शतक तो आना पक्का है, क्योंकि यहाँ से उनको सिर्फ 24 रन की ज़रूरत है। अगर वो इसी तरह से टेम्परामेंट से बल्लेबाजी करेंगे तो डेफिनेटली वो ती-, तीसरा भी शतक लगा सकते हैं। जो रूट ने जो खुद को साबित किया है उनकी क्या ही बात करें, क्योंकि वो इंग्लैंड की तरफ से सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज गए बने हैं और जो आज उन्हें 35 सेंचुरी लगाई, इसके चलते उन्होंने कई सारे प्लेयरों को अपने पीछे छोड़ दिया, जिसमें सुनील गावस्कर हो, महेला जयवर्धने हो, ऐसे कई सारे प्लेयरों को उन्होंने पीछे छोड़ा है। अब उनसे आगे बस रिकी पॉन्टिंग है, राहुल द्रविड़ हैं, जो कि रिकी पॉन्टिंग के और उसके बाद जैक कैलिस हैं जो कि 45 सेंचुरी हैं और रिकी पॉन्टिंग की 41 सेंचुरी हैं और राहुल द्रविड़ की 36 सेंचुरी हैं। अब इनका रिकॉर्ड भी शायद ये आने वाले वक्त में तोड़ सकते हैं, क्योंकि जिस अंदाज में वो टेस्ट में बल्लेबाजी करते हैं ऐसा लगता ही नहीं है कि वो कभी आउट होंगे, क्योंकि आज का पूरा दिन खेल लिया है उन्होंने और उससे पहले जो कल का भी कई सारे जितने ओवर उन्हें खेलने को मिले, यानी कि वहाँ पर भी वो अच्छी बल्लेबाजी कर गए थे। पूरा दिन खेलना किसी भी प्लेयर की माइंड सेटअप को दर्शाता है और टेस्ट फॉर्मेट क्या होता है, सेशन बाय सेशन खेलना होता है। इसी तरह से रूट बल्लेबाजी करते हैं। रूट की बल्लेबाजी में जो क्लास है उन्हें इंग्लैंड सही से इस्तेमाल नहीं कर पाया। अगर उन्हें सही से इस्तेमाल करता तो ओडीआई में भी उनके 10,000 रन इस कई इससे पहले भी कंप्लीट हो सकते, लेकिन उन्हें लॉन्ग लाइफ का घोड़ा समझकर उन्हें जो टेस्ट टीम में कंटिन्यू रखा गया है उसका फ़ायदा इंग्लैंड टीम को मिला है। भले ही वर्ल्ड के WTC world cup के फाइनल तक ना पहुंची हो, लेकिन डेफिनेटली इंग्लैंड की टीम रूट की वजह से ही टेस्ट में बेस्ट है। और रूट जिस अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं, चाहे कैसी भी सिचुएशन हो, चाहे क-, खुद के कंट्री में खेल रहे हो या फिर दूसरे कंट्री में जाकर खेल रहे हो, रूट का बल्ला कभी रुकने का नाम नहीं लेता। आज उन्हें पाकिस्तान में जो पारी खेली है 176 रन की, ये उनकी यादगार पारी होगी। डेफिनेटली अगर वो और अच्छा बल्लेबाजी करें, अपने माइंड को एक जगह इस्टेब्लिश करें, तो डेफिनेटली वो आज तेरह शतक भी लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, आपकी रूट के बारे में क्या राय है और इस वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और रूट के बारे में अच्छा सा कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना अपना का ख्याल रखिए, इस तरह से प्यार और मोहब्बत देते रहिए। Good bye friends.